हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन class 9th की मैथ से चैप्टर नंबर 1 नंबर सिस्टम से लिया गया है। एग्जाम्पल नंबर 18 है और इसमें हमें rationalize करना है। तो video को आप ध्यान से देखिएगा, अंत तक देखिएगा। video पसंद आए तो video को लाइक कीजिएगा, दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। Example number 18, rationalise the denominator of one upon two plus square root three. तो इसको हमें rationalize करना है, ठीक है। अब rationalize करते क्यों हैं? देखो, जो denominator होता है वहां पर जब स्क्वायर रूट आया होता है, या स्क्वायर रूट को ही रेडिकल साइन कहते हैं, तो स्क्वायर रूट या रेडिकल साइन आया होता है तो उसे रिमूव करके उसे रेशनल नंबर बनाते हैं। इस प्रोसेस को बोलते हैं rationalisation, ठीक है। तो सॉल्यूशन वी हैव, क्वेश्चन है हमारे पास one over two plus square root three, ये हमारे पास क्वेश्चन है। अब एक आइडेंटिटी होता है, वो आपके मैथ की बुक में पेज नंबर 22 पर मिल जाएगा, आइडेंटिटी नंबर 4। उसमें ये होता है कि a plus square root b into a minus square root b अगर है तो उसको हम लिख सकते हैं ए स्क्वायर माइनस बी, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिख सकते हैं हम, a plus square root b into a minus square root b दिया है तो हम राइट कर सकते हैं ए स्क्वायर माइनस बी। तो इस आइडेंटिटी का यहाँ पर यूज करेंगे। देखो ये है हमारा ए और ये है हमारा बी, बी वाली वैल्यू स्क्वायर रूट में है। देखो जैसे denominator में हमें दिया है टू प्लस स्क्वायर रूट थ्री, तो इस प्लस को हटा देंगे, यहाँ पर जो भी साइन दिया होगा उसका अपोजिट साइन लेंगे। जैसे यहाँ पर प्लस दिया है तो माइनस साइन लेंगे, और वो लेते हैं इस आइडेंटिटी से। जैसे अगर ये वाला दिया है तो ये वाला लेंगे, या फिर अगर ये वाला दिया है तो ये वाला लेंगे। तो अभी हमें प्लस वाला दिया था, हमने क्या ले लिया, माइनस वाला, और उसी से हमें न्यूमरेटर और denominator दोनों में मल्टीप्लाई करना है। तो ये कहाँ से सोचेंगे, ये हम इस आइडेंटिटी से सोचेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर राइट करेंगे ऑन मल्टीप्लाइंग, ये जो नंबर है टू स्क्वायर रूट थ्री, यहाँ पर प्लस है तो यहाँ पर minus sign, in both numerator and denominator, ये मैं हटा देता हूं, denominator we get On multiplying two minus square root three in both numerator and denominator we get, तो क्या मिलेगा देखो one upon two plus square root three हमारे पास पहले से था, मल्टीप्लाई करेंगे two minus square root three over two minus square root three, तो ये वन है, ये मल्टीप्लाई होगा तो ऐसे आ जाएगा one into under bracket two minus square root three over under bracket two plus square root three into two minus square root three. अब देखो वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वही आएगा two minus square root three over. अब इसको सॉल्व करने के लिए यहाँ पर लगाएंगे आइडेंटिटी, क्या, a plus square root b into a minus square root b is equal to a square minus b, ये वाली आइडेंटिटी हम लगा देंगे। तो देखो ए की वैल्यू है टू, बी की वैल्यू है थ्री, तो यहाँ पर हो जाएगा टू स्क्वायर माइनस थ्री, कितना हो जाएगा टू स्क्वायर माइनस थ्री। तो आगे जब सॉल्व करेंगे इसे तो क्या मिलेगा, ऊपर तो ऐसे ही रहेगा two minus square root three, और यहाँ पर हो जाएगा देखो टू का स्क्वायर होगा फोर, तो ये हो जाएगा four minus three, two minus square root three over four minus three कितना आ जाएगा वन। अब denominator में वन का कोई मतलब है नहीं तो ये पूरा हटा देंगे तो वैल्यू कितना आ जाएगा, वैल्यू आ जाएगा हमारे पास two minus square root three. यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। तो आप चाहो तो इसे राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.